हाँ तो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि जो आपका 12th hindi का है ना, हिंदी सिलेबस, उसमें से दो प्रश्न आते हैं चार अंक वाले। इसमें ये कहा जाता है कि सौ प्रसंग व्याख्या करें, यानी कि क्या बात है, कहाँ से ये लाइन लिया गया है, पूरा आपको प्रसंग बता करके व्याख्या करना है, यानी कि आपको अच्छा खासा लगभग सौ शब्दों में कम से कम आपको लिखना पड़ता है। चार प्रश्न दिए होते हैं, जिनमें से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर देना होता है। और ये क्वेश्चन सर कहाँ पर होते हैं? तो आपके पेपर में जब जब आप जाएँगे एग्जाम हॉल में तो सबसे पहले मिलता है आपको लिखने के लिए निबंध। क्या आता है? निबंध। और निबंध के बाद ही ये दूसरा आ जाता है हमारा सप्रसंग व्याख्या। क्या आता है? सौ प्रसंग व्याख्या आता है। इसके लिए अगर आपने बुक पढ़ा है तब तो ये बहुत आसान है। अगर आपने बुक नहीं पढ़ा है तो कौन सा तरीका अपनाया जाए ताकि एग्जाम में कम से कम आठ में से छह नंबर तो आना चाहिए, कम से कम छह नंबर आ जाना चाहिए। कौन सा तरीका है? आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन किस टाइप का रहेगा। क्वेश्चन लिखा गया है कि बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, ये दिया गया है। अब इसके बारे में व्याख्या करना है कि यह किस पाठ से लिया गया है, इसके लेखक या कवि कौन है, इस लाइन के माध्यम से लेखक या कवि क्या कहना चाहते हैं। तीन चीज है बच्चों। सबसे पहली बात है नंबर एक, सबसे है ना, सबसे पहले यह लाइन कहाँ से लिया गया है, सबसे पहली बात है। नंबर दूसरा, कहाँ से लिया गया, और दूसरा बात यह है कि इसके लेखक या कवि कौन है, लेखक या कवि कौन है। तीसरी बात है कि इसके माध्यम से कहना क्या चाहते हैं। ये तीन चीज आपके पास पता होना चाहिए। तो कहते हैं जी कि बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, लिखना है आपको। आइए देखते हैं। कहते हैं जी कि प्रस्तुत पंक्तियां उसने कहा था कहानी से लिया गया है, उसने कहा था से कहानी से लिया गया है कि आपको पता तब चलेगा जब आप पूरे बुक को पढ़ेंगे। कहते हैं <clears throat> इस कहानी के लेखक श्री चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं। ये तो पता है ना, उसने कहा था, हमने ट्रिक बता दिया, उसके माध्यम से पता होगा कि उसने कहा था, क्या कहा था कि आपका जो धर है वो चंद्र के समान है, मतलब चंद्रधर गुलेरी शर्मा, सॉरी चंद्रधर शर्मा गुलेरी। इंग्लैंड की ओर से जर्मनी के विरुद्ध लड़ने के लिए गई भारतीय फौज में लहना सिंह भी हैं, जो मोर्चे पर लड़ाई का इंतजार करते करते उकता गए हैं, उकता गए हैं, उनको लड़ाई का मौका ही नहीं मिल रहा है, और चाहता है कि जल्दी लड़ाई शुरू हो ताकि इस ऊब से मुक्ति मिले, मुक्ति मिले। इसी ना, इसी उकताहट में लहना सिंह ये पंक्ति कहता है कि चार दिन से एक पल भी सो नहीं पाया, चार दिन से एक पल भी सो नहीं पाया, सो नहीं पाया। अगर ऐसा ही यहाँ ना, अगर ऐसा ही यहाँ पड़े पड़े रहे तो क्या लाभ, क्योंकि जिस तरह बिना बिना दौड़े बिना दौड़े घोड़ा बिगड़ जाता है, यानी काम का नहीं रहता, उसी तरह लड़ाई के बिना सैनिक भी बिगड़ जाता है, अर्थात उसका उत्साह खत्म होने लगता है। इसलिए हमारी आदतें बिगड़ने से अच्छा है हमें आगे बढ़ने और जर्मनों पर हमला हमला करने का आदेश दिया जाए, है ना। तो इसका इस लाइन का यही था कि जो लहना सिंह थे, वो मतलब उकता गए थे। मतलब कि लड़ाई से दूर रहते रहते वो उकता गए थे, वो चाहते थे कि जल्दी लड़ाई हो, ताकि हमारे अंदर जो सैनिक वाला गुण है, लड़ाई का गुण है, वो बचा रहे। ठीक है तो आपने क्या देखा कि कहाँ से लिया गया है और इसके लेखक कौन है और इस लाइन में इसमें क्या घटना हुई थी, क्यों यह शब्द कहा गया था। आइए एक और देखते हैं। एक और देखते हैं, जहाँ आदमी को अपनी ज़िंदगी मज़ेदार बनाने के लिए खाने पीने, है ना चलने फिरने, चलने हो गया, सॉरी, चलने फिरने आदि की ज़रूरत है, वहाँ बातचीत की भी उसको अत्यंत आवश्यकता है। ये लाइन दिया गया है, अब इसके बारे में आपको लिखना है पूरा। ये तो बातचीत से लिया गया तो बहुत आसान हो गया जी। लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्ति बालकृष्ण भट्ट के बातचीत शीर्षक निबंध से ली गई है। इस पंक्ति के माध्यम से निबंधकार ने बातचीत की विशेषताओं का निरूपण किया है, निरूपण किया है, बातचीत की विशेषताओं का निरूपण किया है। क्या विशेषता है बातचीत की? तो लिखा है कि वे बताते हैं कि जहाँ आदमी की अपनी ज़िंदगी मज़ेदार बनाने के लिए खाने, पीने, चलने, फिरने आदि की ज़रूरत है, वहाँ बातचीत की भी अत्यंत आवश्यकता है। यानी मनुष्य को जीवन में जितना आवश्यकता खान पीन का है, जितना आवश्यकता चलना फिरना है, उतना आवश्यकता एक दूसरे से बात करना भी है। ठीक है ना? है। जो कुछ मवाद, यानी मवाद मतलब होता है कि धुआँ जमा रहता है, मन में किसी के प्रति गलत भावना या मन में डर रहता है, वो बातचीत करने से ही खत्म होता है है ना? धुआँ जमा रहता है, वह बातचीत के ज़रिए भाप बनकर बाहर निकल पड़ता है। इससे चित्त हल्का और स्वच्छ हो, परम आनंद के में मग्न हो जाता है। बातचीत का भी एक खास तरह का मज़ा होता है। बातचीत है ना, बातचीत का भी एक खास तरह का मज़ा होता है। गपशप करने में बहुत मज़ा इस है ना तो इस लाइन के माध्यम से यही कहना चाह रहे थे, बस आपको इस तरह से लिखना है एग्ज़ाम में। देखिए, है ना, आपको पूरी उस कहानी के बारे में नॉलेज होना चाहिए। अगर नहीं है तो आपको कम से कम ये पता होना चाहिए कि ये लाइन कहाँ से लिया। अगर ये भी पता नहीं है तो अब तो आपको गलत ही लिखना पड़ेगा, सही तो आप लिख नहीं पाएँगे, ठीक है ना। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा पूछा गया है कि थपकी दे दे जिसे सुलाया, थपकी दे दे जिसे सुलाया, जिसके लिए लोड़ियाँ गाई, जिसके मुख पर जड़ा मलिनता देख आँख में रात बिताई, आँख में रात बिताई। इसके बारे में अब लिखना है। अब आपको ये पता करना है कि ये लाइन कहाँ से लिया गया है। तो कहते हैं जी कि देखो आपको बनाना दो ही है, चार में से दो बनाना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले स्टार्ट ऐसे करना है कि प्रस्तुत पंक्तियाँ, प्रस्तुत पंक्तियाँ जो हैं जिससे भी लिया गया ना, इसके जो भी जिस कविता से लिया गया है उसकी कवित्री या कवि जो भी हैं, प्रस्तुत पंक्तियाँ सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता पुत्र वियोग से ली गई है। इन पंक्तियों में कवयित्री के असीम पुत्र प्रेम की व्यंजना हुई है।
एक माँ के लिए पुत्र खिलौने की भांति ही होता है। माँ जिधर से आती है बच्चे को बच्चे को पुचकारती हुई आती है। बच्चा उसकी ज़िंदगी का अहम हिस्सा हो जाता है। बच्चा उसकी ज़िंदगी का अहम हिस्सा हो जाता है। वह एक पल भी उसके बिना रह नहीं पाती। माँ अपने पुत्र को कहीं जाने नहीं देती, इसलिए कि उसे कहीं सर्दी न लग जाए, अतः आंचल की ओट में अपने गोद से नहीं उतारती। पुत्र ने जैसे ही माँ पुकारा कि माँ सब काम छोड़ते हुए दौड़ी चली आती है, ये पंक्ति माँ का पुत्र के प्रति प्रगाढ़ प्रेम को दर्शाती है। यही नहीं, बच्चा जब नहीं सोता तब उसे थपकी दे देकर लोरी सुनाकर सुलाती है है ना? अपने पुत्र के मुख पर मलिनता देखकर रात भर जाग कर बिताती है। ठीक है ना? यही है, इसके बारे में आपको लिखना था पूरा। ठीक है? यानी किसी भी ना कोई भी सर आप आप बोलेंगे, सर हम ये कैसे जानेंगे कि ये कहाँ से लिया गया है? इसके लिए आपको पूरा बुक पढ़ना पड़ता है। अगर आपने बुक नहीं पढ़ा, अभी उतना टाइम भी नहीं है पढ़ने का तो आप आराम से इसको, अगर आपको हो जाता है, अगर बन जाता तो अच्छी बात है। आप ना क्वेश्चन बैंक में सिर्फ़ देख लीजिए। क्वेश्चन बैंक में देख लीजिए कि कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। बस उस क्वेश्चन को भी अगर आप तैयारी कर लेते हैं, एक बार देख, जैसे कि अगर हमको पता है अगर ये क्वेश्चन अब आएगा, अगर ये क्वेश्चन अब आपके एग्ज़ाम में आता है तो आप आराम से बना दोगे। ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आता है तो आप आराम से बना दोगे। ये क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आता है तो बना दोगे, यस और नो, मुझे पूरा भरोसा है ये सारे क्वेश्चन आप बना दोगे। ठीक है ना? दिक्कत उसमें होता है जिसको आप नहीं पढ़े हो। चलो चौथा देखते हैं कि चीर चीर विषाद विलीन मन की, इस व्यथा के तिमिर वन की, मैं ऊषा सी ज्योति रेखा कुसुम विकसित प्रात रे मन। अब ये बताइए ये कहाँ से लिया गया, कैसे लिया गया है? तो कहते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियाँ छायावादी कवि जयशंकर प्रसाद के कामायनी महाकाव्य तुमुल कोलाहल कलह में कविता से उद्धृत है या लिया गया है। निरंतर दुख में डूबे हुए मन और व्यथा के घोर अंधकार पूर्ण वन में मैं प्रातःकालीन उषा की तरह प्रकाश की किरण और खिले हुए फूलों से युक्त प्रातः काल की तरह हूँ, जिन्हें देखकर घोर निराशा में डूबे हुए मन में भी आशा का संचार हो जाता है, हो जाता है। तात्पर्य यह है कि निरंतर विषाद में डूबे, मतलब गम में डूबे रहने के कारण उसका दुख घनघोर अंधेरे जंगल के समान दिखाई पड़ता है, जिसमें प्रकाश की एक किरण भी नहीं पड़ती।
जब श्रद्धा कहती है कि हे मेरे मन, मैं डर दुख के उस अंधेरे जंगल में प्रातः काल की एक प्रखर किरण बनकर आशा का संचार करूँगी। यहाँ कवि ने आशा का संचार के लिए कुसुम को विकसित प्रात का सुर्ण रूपक खींचा है, रूपक खींचा है। ये वाला ज़्यादा समझ में नहीं आया जी, क्योंकि कविता से लेकर थोड़ा सा भास्ट था, ठीक है ना? बाकी तीन आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आया होगा। ऐसे भी कुछ कुछ क्वेश्चंस को आप अगर अपने बुक से कर लेते हैं तो एग्ज़ाम सेंटर में आपको बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है? अब आपका क्या रह गया, ध्यान दीजिए। अब आपका जो वीडियो दो चीज़ का रह गया, एक बच गया दो अंक के प्रश्नों का, दो अंक के प्रश्नों का और एक बच गया दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का, दीर्घ। ये दो वीडियो जैसे ही आपका हो जाएगा तो आपका पूरा खत्म पूरा खत्म, है ना? प्लेलिस्ट है इस वीडियो के नीचे, जाकर प्लेलिस्ट में क्लिक कीजिए, जो जो वीडियो हम दिए सबको देख लीजिए, है ना? ऑब्जेक्टिव के भी हम तीन वीडियो बनाएँगे, वहाँ से आपका पूरा ऑब्जेक्टिव और ये सब्जेक्टिव पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना? धन्यवाद जी, हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों ने ये चीज़ सीखा होगा कि किस तरह से हम ये वाला चीज़ को लिखेंगे, यानी कि अगर आपके एग्जाम में सौ प्रसंग व्याख्या आ जाए तो उसको लंबा करके लिखना है। पहले तो ये लिखना है कि प्रस्तुत पंक्ति किस पाठ से लिया गया है, इस पाठ के कवि या लेखक कौन है, इसके माध्यम से क्या कहना चाहते हैं, ये तीन चीज़ आपको लिखना है। धन्यवाद, आप लोग कमेंट कीजिएगा वीडियो कैसा लगा आपको। धन्यवाद।